बच्चो यह एक fruit और इसका seed cover ना निकालते हुए क्या आप बता सकते हुए यह monocot है या dicot है नहीं बता सकते ना अरे बता सकते हो भाई यह देखो इसी fruit के plant का यह एक leaf है अगर हम इसको back side से देखे तो आपको इस leaf पर venetion दिखेंगे और आपको कहा क्या दिख रहा है प्लांट में रेटिकुलेट वेनेशन दिख रहे है तो जिस plant में रेटिकुलेट वेनेशन होता है उनमें जो fruits होते हैं उनके seeds होते हैं वो कैसे होते हैं वो dicot होते है और on the other side अभी मैं दिखाने वाला आपको monocot seed का plant यह है अपना monocot plant और आप यहाँ पर देख रहे होग झाप